दोस्तों आज आपने मुझे 5-10 मिट्स ते दिये ना आपका आने वाला अटेम्ट सुधर जाएगा आने वाले जो 50-60 डेज हैं आपके एक्जाम के लिए वो सेव हो जाएगे वीडियो को एंड तक देखना कुछ टाइम आपका लोगा लेकिन यह रिजल्ट आपको 100% दोगा 100% में आपको वोड़ा हूँ इस वीडियो में हम कुछ ऐसी बाते करने वाले हैं जिसे आप इग्नॉर करते वे जा रहे हैं जिसको आप यह कह रहे हैं चल ठीक है देख लेंगे लेकिन उसकी वज़े से आपका टेम्ट हो जाएगा बाते बहुत बेसिक वाली हैं लेकिन if you want to clear the exam so you have to mention some points in your life on a daily basis आई मैं discuss करता हूँ सबसे पहली बात मैं आपसे 7.1 by 1 discuss करूँ आपको लगा रहे हैं यह तो मेरे कोई पता है वेट करो वीडियो के end तक बता होगा ठीक है नहीं पता सुन लो ध्यान से आज लिख लो अपनी एक डायरी लिखो हर एक सेकेंड कर रहे हैं कि तो में पास होना है कि नहीं होना हर एक सेकेंड को यूटिलाइज करो अपनी सक्सेस के लिए डोट बेस्ट यूर टाइप एक डायरी लो पैलो लो लिखो और आसे रोज ठीक लगाना कि क्या मैं इन चीज़ों पर रोज वर्क कर रहा हो कि नहीं कर रहा हूँ पहले बात सर्फ फुल स्लीवर्स पढ़ना है सर्फ फुल लिवर्स का मतलब क्या होता है मेरे पास कुछ Mentorship इस्टेंट्स जौइन करते हैं और कुछ आप अपना अपना पढ़ते उनको जौइन करने के बाद बूलते सर मेरे को सब आते और जब टेस रॉन होता है तो बूल होने के लिए गड़ा मत खोद के रखो यार ना करने से अच्छा है चार कोशन एक कोशन कुस्तों सीख के जाओ एक फॉर्मुला तो चैप्टर काना चाहिए चैप्टर क्यों मना है कुस्तों पता होने चाहिए how you can say तुम्हें नहीं आ था हो सकता है इस वीडियो को सुनके कुछ लोग नगटेब हो जाएंगे कि आसे गलतिया करना बंद कर देंगे I want 100% कमांड कि पास होना है जीत के आना है रिजल्ट एक परसेंट में आए या एक बच्चा पास हो उसमें आपका नाम होना चाहिए आसे डिसाइड कर लो और इती ही महनत करो इस लिवल पर कोई आपको रोक ना सके तो सर अगर मालनों कोई टॉपिक नहीं आ रहा तो क्या कर सकते हैं I giving you a solution First of all अगर कोई टॉपिक नहीं आ रहा Study mat के test your knowledge के questions करके जाओ 5 to 6 questions सब chapter में होते हैं at least वो तो करके जाओ worst to worst situation you have some understanding of that topic you can't ignore any topic Sir ये पढ़ लिया ये छोड़ दिया ऐसा बिल्कुल नहीं करें के November 23 is your last attempt अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो ये आपका last attempt होना चाहिए comment box में जाके लिए Sir, November 23 is my last attempt and I am CA fileist I am chartered accountant जाके लिखे comment box में और इस बार सच में पास हो रहे है वीडियो को लाइक करके एक positivity लाओ कि YES! I have to clear my CX energy के साथ okay now Sir, time table full syllabus का करने का न एक question मेरे को और मिलता है WhatsApp पे मिलता है mentorship students है जो विगनरता बैच की students है वो पूसते मेरे से कि Sir, time को कैसे manage करें दो situation लिता हूँ either you are doing a job और you are a full time student देखो यार अगर job कर रहे हो तो मालो 8 बजे घर पर आ जाओगे रात को साढ़े 8 नौ बजे से पढ़ना शूरू कर दो रात को बारा एक बिस तक पढ़लो फिर 6-7 बिस तक उठ जाओ फिर 2 घंटे सवेरे पढ़लो एक घंटा पढ़लो फिर ओफेश चले जाओ अपने 2 पेज के notes रखो कभी भी time मिला खोल के पढ़लिया आपको time निकालना पढ़ेगा यार Sir, मेरे को न एक question आता है Sir, I want to join your mentorship Sir, आप बोलते हैं 100% result ले आउँगा क्या मेरे सरी 2 घंटे पढ़की CE पास कर सकता हूँ Sorry ये आल तो जलाल तो आई बला को टाल तो ये कोई shortcut नहीं है For any exam, you have to devote your time तुम्हें अगर राजा बनना है ना तो राजा बनने की तयारी कर नहीं बढ़ती है और भीक बची जो लोग मांगते हैं तयार करते हैं भाई आज कौन से गाना गाएगा तू आज कौन से कपड़े पहन के जाएगा तू आज कितना गंदा दिखेगा तो कि लोग तुझे भीक दे यहाँ पे हर कोई preparation कर रहा है सिवाए आपके राजा की कर रहे हो या रंग की कर रहे हो आप डिसाइड कर लो टाइम देना पड़ेगा टाइम निकालना होता है अगर तुम्हारी जिंदीगा परपस है किस वार parents के चेहरे पर मुस्कान आए उनकी आखों में आसू और proud आए खुशी का आपका पास होने का टाइम निकालना पड़ेगा और एक चीज़ वार बता दो वीडियो के description box में CA Dreamers the Avenger एक Telegram ग्रूप चैनल है उसको join कर लो उसमें एक ग्रूप मिलेगा Mission No.23 उसमें मैं daily targets दे रहा हूँ एक सब्जेक्ट खतम हो गया दूसरा शुरू हो रहा है जो खतम हो गया उसके टाइशन मतलो मैं उससे दुबार शुरू कर दूँगा at the end बट फिलहाल एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है उसको आस से करना शुरू कर दो comment box में मिल जाएगा description box मिल जाएगा और दिक्कतारियो ज्वाइन करने में 935719404 पर मैसेज कर जाएगा check the targets, do the targets at clear your six है सर दूसरी चीज 100% knowledge एक है आपको question करना आता है मैंने पूचा इसका मतलब क्या है मतलब नहीं पता सर कर लेते हैं तुम एक ऐसे musician बनना चाहते है जिसको music का मतलब नहीं पता माल लो I say का tough paper आ गया language थोड़ी सी change आ गया क्या करोगे उस टाइब कोई भी चीज़ कर रहे हो थोड़ा सा दिमाग वहाँ पे present moment पे रखो phone side करके, disturbance side करके at least giving you 100% यार तुम पढ़ रहे हो लेगर पढ़ क्यू रहे हो यहीं नहीं पता formula है root 2 AO upon C economic order quantity economic order quantity का मतलब क्या अधा है सर पता नहीं सर ने बोला था EO Q upon root 2 AO upon C मैंने सीख लिए अरे logic तो होगा कोई meaning तो होगा क्यू है EO Q why tabulation method applying in EO Q why 3 दिन के अधर खतम हो जाएगा और इस वीडियो के बाद आगे से हर week around 8 to 10 lectures आने वाले हैं तो आपके September end तक आप तक आप 7-8 chapter कर लोगे costing पूरी pass कर जाओगे with full 100% knowledge तो हो सके टाइम निकाल के एक lecture दो lecture दो घंटे पूरे दिन में लगेंगे देख लेना प्ले लिस्ट यूटूब पे costing की ओके नव अगला है प्रैक्टिस सर कहां से करें कुछ बतने सर हमने सब कर गया लेकिन हम समझ में नहीं है हम करें क्या देखो आपकी command किस पर होने चाहिए उस पर निची जो आईसा ही आपसे पूछेएगा आईसा ही कहां आपसे पूछेएगा अगर मैं बात कुरूँ 60 marks easy लाली की अगर तुम्हें पढ़ने का टाइम नहीं है knowledge का टाइम नहीं है simple सा step 60 marks एक telegram group से आप जाएए और check कीजिए daily targets वहाँ से कीजिए और जो subject शूड़ गया don't worry वह again repeat होगा not worry तो आपको क्या कर रहा है अगर कुछ भी नहीं करना है 60 marks लाने तो study mat की test your knowledge की question latest RTP MTP अब बोलो कितने attempt सुर मेरे बहुत टाइम है दिन में रोग चार घंटे बज जाती है तो 2-3 attempt की और कर लो don't say कि कितने attempt की भाई कितने तुम कर सकते हो वह बताओ आईसे में तो जितना करो उतना कम है मैं बात कर रहा हूँ 60 marks easily last सकते हो उसका तरीका बतारो study mat के test your knowledge equation RTP and MTP now एक question कल हमारा zoom session हो रहा था private session था बच्चों के साथ सर आपकी prediction क्या है पीपर को लेके पीपर easy आएगा कि tough आएगा मैं एक आपको बात बोलूँ महलों सच्चिन तैंदुलकर सहब in comparison to example ले रहा हूँ पाकिस्तान से match खिल लेगा है वो क्या सूचेंगे सामने वाला हलके से ball डालेगा या तेज डालेगा हाउ सच्चिन तैंदुलकर प्रिपेर हिंसेल्फ एपल अपना आइफोन फिर्टिन लाउंच करने वाला है वे राइट competition वो क्या लेके चलेगा कि Samsung और बाकी लोग बहुत खराब phone बनाएंगे मेरे ही सबसे best होगा what he thinking in mind जब भी तुम्हें ready करना है कुझ को 100% के लिए करो worst to worst के लिए करो कि एक्जामन कुछ भी पूछ ले I can score 60 plus easily always prepare for worst एक चुटी सी चीज़स में और करूँगा कि सर हम पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़े practice के साथ पढ़े सचिन तैंदुलकर रोग सपने नहीं देखता तब जाके वो legend बने you have to do practice and you have to prepare yourself for worst एक कोशन वाराते है सर सिंगल ग्रूप और बोद ग्रूप मैं आपके एक simple सा rule बताता हूँ अगर बोद ग्रूप करना है तो अगर बोद ग्रूप करने के आप बात कर रहे हो अगर आपका group 1 ready है up to 10th September या 15 ले लो तो तुम बोद ग्रूप के सोचो बट अगर तुम्हारा एक दो सजयक्ट ही हुआ है और group 2 का भी एक ही दो है तो भूल जाओ सर्फ एक group पे focus करो और pass हो एक बच्चे ने मेरे को message गया sir मैं आपका mentorship group join करूप तो pass हो जाओगा भाई देखो group join करने से pass नहीं होते यार you have to work hard sir मैं housewife हो sir मैं article student हो sir मेरे को 4 मैनी से पढ़ा है नहीं की मैंने कभी पढ़ा है नहीं किया pass हो सकता हूँ क्या आप आने वाली 10 to 12 hours per day till end of exam मुझे देंगे yes तुम pass हो जाओगे सर मेंटर्शिप कास जाइन करूँ भाई description box पर जाओ cadreamers.com website है वहाँ पर जाओ वहाँ पर लास्ट में चेक करोगे तो आपको मिल जाएगा mentorship program number 231 का जाइन कर लो group one group two अभी भी pass करना बहुत असान है around 8 to 10 hours पढ़ना पढ़ेगा आपको सर आर्टिकल से कैसे पढ़ सकते भाई चोटी लेनी पढ़ेगी आपको और 50 days बचे 50 days में कम से कब एक मिन ना पूरा चोटी चाहिए आपको वरना देखो भाई एक तरीका है तुम्हारे पैसे हत्याना एक तरीका तुम्हें पास कराना मुझे चाहिए result और रिजर्ट के लिए मैं नहीं चाहता कि जितने वीडियो देख रहे हैं सब आई और मेंटर्शिप जोइन करें में चाहता हूं एक या दो ही बच्चे हैं और जो प्राउड के साथ पैरेंट्स को बोले पापा मैं पास हो गया अच्छा एक कोशन और कवर अप कर लेता हूं इसमें नहीं है अडिशनल कवर अप कर लेता हूं इससर हमने आपने का मेंटर्शिप पॉइंट जोइन करने क्या क्या होगा डिली टार्गेट्स आपका गाइडेंस आपकी प्लानिंग आपकी चेप्टरवाइस टेस्ट आपके मॉक टेस्ट और सबकु साइड कर दो आपका होगा रिजल्ट मैं आपसे जो मांग रहा हूं आप मुझे दोगे तो आप पास हो जाओगे फर्स्ट आप आप आल आई नीड 10-12 आर्स पर डे ठीक है और बौद गूप हो सकता है हो सकता है अगर आपने पूरा सब लेफस कंप्लीट कर लिया तो आप 12 to 40 आर्स लोगे बौद भी हो जाएगा लेकिन सुलिवस कंप्लीट हो गया तो अगर सिलिवस इंकंप्लीट है तो सिर्फ गूर्प पनिया ग्रूप टो सिंगल पर फोकस करूँ आप ठीक है मैं यह नहीं चाहता कि मैं अच्छे अच्छी एडविटीजमेंट वाली बात कर लूँ और आप जोईन कर लें और आपका टैम्ट्राइज है नहीं भई है ऐसा पाप नहीं बटोर ना मुझे मैं चाहता हूँ जो बच्चा आए हसते हसते आए और खुश हो के जाए और बोले सर आपके वजह से मैं पास हो गया ठीक है अगर जोईन करना हो तो एक ही चीज़ दिमाग में चीज़ सर मुझे पास होने है विदिन 24 आर्स आपके पास मेरा कॉल आ जाएगा आप अभी तक ग्रूप 2 कंप्रीट नहीं हुआ है और ग्रूप 2 भी अभी सही से प्रिपेर नहीं हुआ है दस सेप्टेंबर तक भी अगर आपका ग्रूप 1 रेडी नहीं है या ग्रूप 2 रेडी नहीं है तो सिर्फ ग्रूप 1 पे जाओ प्लीज क्योंकि बहुत के चक्कर में दोनों ग्रूप फेल हो गया हो, इससे अच्छा है, एक ग्रूप करो और पास हो जाओ। आपको आज से डिसाइड करना है कि मैं ऐसे पढ़ूँगा और ऐसे ही पढ़ूँगा और करके रहूँगा क्योंकि I have to clear my exam सर इसके लिए और तरीका क्या हो सकता है, एक सिंपल से तरीका बताता हूँ, आपको फोकस करना है आपना एक वाच क्लॉक, आपके फोन में भी होती है वाच क्लॉक, टाइमर फिक्स कर लो और फिक्स रखो मैं एक घंडे जब तक पढ़नी लेता, जब तक चार कोशन होनी जाएंगे मैं उठूँगा निए, आप उसके साथ बैटो, आपकी consistency अपने आप बन जाएगे जब आपका comparison आपके time के साथ होगा, you always win और इसी के साथ मेरे अगला point रहा है, don't compare भी तता है, एक बच्चे ने बुला, sir, मेरे तो 3 subject होगा है, मेरा दोस्त बुल रहा है, मेरा पूरा group बन खतम होगा, don't compare भी तता है, कुछ बुलता है, sir, मैं 10 reason करूँगा, मैं तो पक्का पास हूँ, कोई बुलता है, 2 reason करूँग चीज के, एक एक चीज को निचोड के समझ के फिर आगे बढ़ता है, but हाँ, फिर ये मत कहने end of the exam, मैं ये चीज भूल रहा हूँ, if you're doing a perfect thing और आपके comparison to other 5 revision के सर्फ 2 ही हुए है, तो भी बहुत अच्छा है, क्योंकि आपने जो preparation कि उसने नहीं की, matter ये नहीं करता है, तु कि इतने depth में करते हो, और इसका अंतला ये भी नहीं है कि एक subject को इतना depth दिया कि slayvers खतम हो गया, everything should be in a time, कुछ लोग पूसने mentorship क्यों जरूरी, इसलिए जरूरी है क्योंकि आप ये चीज खुद से नहीं कर भाते, एक बच्चे ने मुझे reply दिया कि सर, अगर मैं खुद से कर रहा तो एक या दो subject होते है, आज आपकी विसे group one खतम हो गया, और slayvers over हो गया हमारा, तो मैं अपनी तारीफ हो कि पुल नहीं बांदूँगा, बस यह कहूंगा, इन भातु का ध्यान till end of exam दे, ठेक है, and last एक शोटे सीचीज चीज आड़ करूँगा, if you want to join a mentorship, पैसे मत waste करना, अगर तुम serious नहीं हो, मैं बस उसी student को लेना चाहता हूँ अपने साथ, जो एक दम पागल है, कि सर बस पास करा दो सर, और कुछ नहीं चाहिए, सर रिजर्ट चाहिए, 10 गंटे बुलू, 12 गंटे बुलू, एक चैप्टर बुलू, तीन चैप्टर बुलू, अगर त अगर तरशे बलग चीज़े, यह लग चीज़े, दोनों compare मत करना, प्लीज, अलिवदर चाहूंगा, wish you all the best, God bless you, टिक एंट बववाए, अपना ख्याल रखेगा, parents के हर एक emotion के respect कीजेगा, और अपना हर एक second अपनी success के लिए, utilize कीजेगा, thank you and God bless you